Hello and welcome to Prayag Career Institute English class. यह वीडियो INTERMEDIATE ENGLISH के लिए है और आज का टॉपिक है usage of conjunctions for exercise 3। Exercise 3 में सबसे पहले है रूल नंबर 11। 11 में सिंस शोइंग टाइम। तो आइए सिंस शोइंग टाइम के लिए हम पढ़ना शुरू करते हैं और इसको पहले इसके विषय में दूसरी पार्ट में पेज के में लिखा हुआ है, तो इस तरफ हम चलते हैं और फिर हम स्टार्ट करते हैं रूल नंबर 11 के इन पॉइंट्स से। देखिए, when since is used as a conjunction, जब सिंस का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में किया जाता है, we should use the verb in the present perfect tense before it. इससे मतलब सिंस से पहले आने वाली जो वर्ब होती है हमको वह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में प्रयोग करनी चाहिए। And in past indefinite tense after it, और सिंस के बाद आने वाली जो वर्ब है वह हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस में प्रयोग करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, many new developments have taken place, या ये many new developments have taken place यह प्रेजेंट परफेक्ट में है। सिंस से पहले, यहाँ सिंस लिखा हुआ है, सिंस से पहले यह वर्ब आई है टेकन प्लेस, तो ये किसमें है, प्रेजेंट परफेक्ट में। डेवलपमेंट्स हैव टेकन प्लेस ये प्रेजेंट परफेक्ट में है। एंड सिंस के बाद जो वर्ब आई है लेफ्ट या पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। तो सिंस का मतलब होता है जब से, मतलब from the, from the time in the past to till now, ऐसा हम कह सकते हो, टिल यू आर स्पीकिंग, उस समय जब आप बोल रहे हैं, मतलब पास्ट के किसी समय से लेकर उस समय तक जब आप बोल रहे हैं या जब कोई बात कही जा रही है, अब तक तो नहीं कह सकते लेकिन अब तक भी इसका अर्थ होता है। तो मैंने तो क्या शर्त क्या है, सिंस से पहले वाली जो वर्ब होगी वो प्रेजेंट परफेक्ट और सिंस के बाद वाले पास्ट इंडेफिनिट। इस बात को ऐसे भी कह सकते हैं कि सिंस का प्रयोग हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के साथ किया जाता है और सिंस के बाद हमेशा, सिंस के बाद आने वाला सेंटेंस हमेशा पास्ट इंडेफिनिट या सिंपल पास्ट टेंस में होता है। Many, many new developments have taken place, यानी बहुत सारे नए निर्माण या विकास हो गए हैं। सिंस I left home, जब से मैंने घर छोड़ा है, तो जब से मैंने घर छोड़ा है हिंदी में तो ऐसे ही कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में लेफ्ट होम यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस में कहेंगे। I have never seen him, मैंने उसको नहीं देखा है कभी भी। सिंस his father died, जब से, जब से उसके पिताजी की मृत्यु हुई है। हालाँकि इसको, अ, हिंदी में तो हम ऐसे ही कहते हैं, लेकिन इसको ऐसे भी कह सकते हैं जब से उसके पिताजी की मृत्यु हुई थी तब से मैंने उसको नहीं देखा है। Next point is rule 12।
तो सिंस के बाद, सिंस से पहले हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट और बाद में past indefinite time use, past indefinite tense use किया जाता है। ये हमेशा ध्यान रखने के, का विषय है। रूल 12 और शोइंग ऑल्टरनेटिव और चॉइस। तो यह ऑल्टरनेटिव का मतलब क्या होता है? ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है विकल्प। तो विकल्प दिखाना, यानी दो में से कौन सी चीज आप या दो या तीन में से कौन सी चीज आप चूज करते हैं, तो उस विकल्प को दिखाने के लिए और का प्रयोग किया जाता है। Conjunction or is used to choose one of two or more than two things. दो में से, दो या दो से ज्यादा में से कोई एक चीज का चुनाव करने के लिए हम और का प्रयोग करते हैं। और का प्रयोग होता है, मतलब और की हिंदी होती है अथवा। जैसे you can have apples और ग्रेप्स, तुम, आपके पास दो विकल्प है, एप्पल्स और ग्रेप्स है, उनमें से कोई सा भी विकल्प आप चुन सकते हो, तो ऑल्टरनेटिव चुन सकते हो। You can have apples, तो you can, you can have apples मतलब you can eat apples और अदरवाइज ग्रेप्स, अथवा तुम ग्रेप्स खा सकते हो। तो यह और, अ, का मतलब यह होता है अथवा। तो ऑल्टरनेटिव्स दिखाने के लिए हम और का प्रयोग करते हैं, यही यहाँ पर है। You can go to Kanpur और लखनऊ, यानी तुम कानपुर जा सकते हो अथवा तुम लखनऊ भी जा सकते हो। Next is rule number 13, while. While is used in two senses. While का प्रयोग दो सेंसेस में यानी अर्थों में किया जाता है। टू शो टाइम और पीरियड ऑफ टाइम, यानी पीरियड ऑफ टाइम का मतलब होता है आ, कि समय का, समय का टू शो टाइम यानी टाइम दिखाने के लिए, और period of time, period of time का मतलब होता है अवधि, समय की अवधि। तो टू शो टाइम यानी टाइम दिखाने के लिए या फिर समय की अवधि दिखाने के लिए भी वाइल का प्रयोग किया जाता है। To suggest at the same time और अलॉन्ग विद, और ये दिखाने के लिए भी कि किसी उसी समय पर, यानी जब कोई एक काम चल रहा था उसी समय कोई दूसरा काम चल रहा था, या अलॉन्ग विद, अलॉन्ग विद मतलब कोई एक एक्शन चल रहा था और उसी के साथ साथ दूसरा एक्शन चल रहा था, तो ये दिखाने के लिए हम अलॉन्ग विद या मतलब अलॉन्ग विद या सेम टाइम के अर्थ में वाइल का प्रयोग करते हैं, या फिर टाइम दिखाने के लिए, या फिर पीरियड ऑफ टाइम यानी कि समय की अवधि दिखाने के लिए भी हम वाइल का प्रयोग करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एज, एज मतलब for example while I was in service I never saw him. तो यहाँ वाइल का प्रयोग किस लिए किया गया है? यहाँ वाइल का प्रयोग टाइम की अवधि दिखाने के लिए ही किया गया है। While, while I was in service, while I was in service I never I never saw him, मैंने उसको कभी नहीं देखा। तो मतलब from the beginning to the end of the service, यहाँ मतलब क्या है, while I was in service मतलब जब मैं सर्विस में था। तो जब मैं सर्विस में था का मतलब क्या है, जब मेरी सर्विस शुरू हुई तब से लेकर आज तक मैंने उसको नहीं देखा, तब मैंने उसको कभी नहीं देखा। जब मैं था तब से लेकर, जब मैं सर्विस में था यानी सर्विस की शुरुआत से लेके मैंने उसको नहीं देखा है। जब मैंने सर्विस की शुरुआत की तब से मैंने उसको नहीं देखा है, मैंने उसको कभी नहीं देखा। तो वाइल I was मतलब सर्विस जब शुरू की तब से लेकर जब सर्विस खत्म हुई मेरी तब तक मैंने उसको कभी नहीं देखा। तो I never saw him. इसी तरह से while he lived with me he laboured very hard. तो यहाँ भी क्या है, वाइल का मतलब क्या है, जब वो मेरे साथ रहा यानी जब उसने मेरे साथ रहना शुरू किया तब से लेकर जब वो गया तब तक। While he lived with me यानी during the time when he lived with me यानी जिस समय या जितने दिनों तक या जितनी देर तक वह मेरे साथ रहा, ही लेबर्ड वेरी हार्ड, उसने बहुत कठिन परिश्रम किया। तो ये जो वाइल है ये भी क्या दिखाता है, ड्यूरेशन दिखाता है यानी कि पीरियड ऑफ टाइम दिखाता है, अवधि दिखाता है। ये जो वाइल है ये भी क्या दिखाता है, ड्यूरेशन दिखाता है और पीरियड दिखाता है या फिर समय की अवधि को दिखाता है। While there is life there is hope, यह भी क्या दिखाता है, यह भी समय की अवधि को दिखाता है यानी जब तक जीवन है तब तक उम्मीद है। तो जन्म से लेकर के मृत्यु तक हमेशा उम्मीद रहती है, यह मतलब है। तो वाइल there is life मतलब जन्म से लेकर मृत्यु तक के जीवन को हम लाइफ कहते हैं। तो जब तक जीवन है तब तक उम्मीद है। इसी तरह से while the students slept the maid cooked the food, यहाँ भी ड्यूरेशन भी आप कह सकते हैं और यहाँ पर पैरेलल वर्क भी कह सकते हैं या अलोंग विद कह सकते हैं या सेम टाइम वाला भी यहाँ पर आइडिया कह सकते हो। वाइल the students slept यानी जब विद्यार्थी सोए यानी जब उन्होंने सोना शुरू किया, the maid cooked food, और इधर इन्होंने सोना शुरू किया, इधर मेड ने खाना पकाना शुरू किया, ये इन्होंने इनका सोना खत्म हुआ और इधर मेड का खाना पकाने का काम भी खत्म हुआ। यानी जितनी देर वो सोए तो एक तरफ वो सोने का काम कर रहे थे, एक तरफ मेड खाना पकाने का काम कर रही थी। यानी एक तरफ उन्होंने सोने का काम किया और एक तरफ मेड ने खाना पकाने का काम किया। तो इसको हम कहते हैं एट the same time और अलोंग विद। इसी तरह से while the boys sang the girls danced, तो जब लड़कों ने गाना गाया गर्ल्स ने डांस किया। तो <clears throat> यहाँ पर क्या है, ये भी एट the same time और अलोंग विद, यानी कि लड़कों ने जब गाना गाना शुरू किया लड़कियों ने डांस करना शुरू किया, लड़कों ने गाना खत्म किया, गाना गाना खत्म किया, लड़कियों ने डांस करना खत्म किया। तो वाइल the boys सैंग, जब लड़कों ने गाना गाया लड़कियों ने डांस किया। तो ये भी दोनों क्या हुआ, एक, एक एक्शन तो हुआ गाना गाने का, और जब तक गाना गाया तो गाने के पैरेलल ही क्या हुआ, डांस किया लड़कियों ने। तो इस तरह से while the boys sang the girls danced ये हो गया।
इसी तरह से अब है rule number 14 because for since. तो because ये क्योंकि के अर्थ में प्रयोग किया जाता है, फॉर भी क्योंकि के अर्थ में प्रयोग किया जाता है और सिंस भी हम कह सकते हैं क्योंकि के अर्थ में प्रयोग किया जाता है, या फिर हम कह सकते हैं कि चूंकि के अर्थ में प्रयोग किया जाता है। All these three words show cause और रीजन, ये तीनों ही शब्द कॉज या रीजन दिखाते हैं। The difference in their use is that because has a very great force in it. इनमें अंतर यह है कि because में बहुत ही बड़ा ग्रेट फोर्स होता है, यानी ज्यादा सामर्थ्य या पावर होती है, यानी स्ट्रॉन्ग रीजन दिखाता है because. For has the least force, for, for, for में सबसे कम शक्ति होती है। And since comes between the two, और सिंस जो है वह इन दोनों के बीच में आता है। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि because is a strong and very important in the sentence, मतलब, अ, because का जो प्रयोग होता है हम ऐसे कह सकते हैं the reason, जो रीजन because देता है वो रीजन बहुत स्ट्रांग होता है एंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है सेंटेंस में। और सिंस के विषय में आप ऐसा कह सकते हैं, सिंस के विषय में मैं अपनी तरफ से यह बात अपने अनुभव से मैं बता रहा हूँ यह बात कि सिंस का मतलब, अ, सिंस वहाँ पर आप प्रयोग करते हैं जहाँ पर रीजन हमेशा पहले से आपको पता होता है, the, the reason is already known, वहाँ पर आप सिंस का प्रयोग करते हैं। जहाँ आप because प्रयोग करते हो वहाँ का रीजन आपको पहले नहीं पता होता है, लेकिन सिंस में का जो के लिए जो रीजन आप देते हैं वो रीजन लोगों को पहले से ही पता होता है, और लेकिन फिर आप उसको रिलेट करने के लिए आप वो रीजन देते हैं। तो ऐसी स्थिति में सिंस का अर्थ चूँकि भी हो जाता है, चूँकि। एंड जो फॉर है, फॉर का मतलब, अ, है कि वैसे तो फॉर कहीं कहीं because के ही इक्वल खड़ा हो जाता है या because के जैसा ही इसका अर्थ लगता है, लेकिन फॉर कभी भी सेंटेंस के शुरुआत में नहीं कहा जा सकता या लिखा जा सकता है, ये हमेशा सेंटेंस के एंड में ही लिखा या कहा जाता है। एंड, uh, तो इस तरह से हम, uh, स्टार्ट करते हैं इनके, uh, इनको पढ़ने का, इनके जो एग्जाम्पल्स हैं इनको देखते हैं, इससे हम अपनी बात कहते हैं। जैसे I must go because my mother is ill, तो यहाँ पर because जो है, चूँकि मस्ट गो और इल होने का आई को पहले से नहीं पता है, मतलब I must go because my mother is ill, तो आई को तो पता है, लेकिन, अ, हमको नहीं पता है कि उसकी माँ बीमार है। आई मतलब कोई और है आई, और या सुनने वाले को नहीं पता है कि माँ बीमार है, तो इसलिए ये उसके लिए नया रीजन है और सॉलिड रीजन है, स्ट्रॉन्ग रीजन है। तो I must go because my mother is ill. He failed because he did not work hard. ये क्या है, क्योंकि ये जो सुनने वाला व्यक्ति है उसको नहीं पता हुआ क्यों फेल हुआ, तो ये उसके लिए स्ट्रॉन्ग रीजन है, इसके लिए यहाँ पर क्योंकि के अर्थ में because का प्रयोग किया गया, यहाँ भी क्योंकि के अर्थ में because का प्रयोग किया गया। He could not catch me up since he was lazy. तो जब मैंने कहा सिंस he was lazy, तो चूँकि वह, ऐसे भी कह सकते हैं चूँकि वह लेजी था इसलिए वह उसको नहीं पकड़ सका, और या फिर हम कह सकते हैं कि सिंस जो है दोनों के बीच में आता है, ऐसा कह करके भी हम कह सकते हैं कि लेजीनेस जो है वह डायरेक्ट रीजन नहीं है, मतलब उसके पकड़ न पकड़ने में डायरेक्ट रीजन नहीं है, लेकिन रीजन है, तो इसलिए हमने कहा ये फॉर और because के बीच में आ गया। He can not be trusted for he takes everything casually. तो यहाँ पर ये देखिए कि हम फॉर because के अर्थ में ही हम प्रयोग करते हैं, लेकिन ये सबसे कमजोर फोर्स होता है इसमें। तो ही कैन not be trusted, उसका, उसका विश्वास नहीं किया जा सकता है। फॉर मतलब because, क्योंकि ही टेक्स एवरीथिंग कैजुअली, क्योंकि वह हर चीज, हर चीज को कैजुअली लेता है। तो कैजुअली लेता है मतलब वह सीरियसली किसी चीज को नहीं लेता है। तो ये जो फॉर का प्रयोग होता है, ये फॉर जो है आ, ये कभी भी आ, मतलब डायरेक्ट रीजन नहीं दिखाता है, ये डायरेक्ट कनेक्शन नहीं दिखाता है कि इसका कोई डायरेक्ट लिंक है, यह नहीं दिखाता है। तो इसलिए इसका जो फोर्स होता है वो सबसे कम माना जाता है और सेंटेंस के शुरू में प्रयोग नहीं हो सकता, सेंटेंस के लास्ट में ही प्रयोग हो सकता है, because sentence के शुरू में भी प्रयोग हो सकता है। तो इस तरह से आ, जो for has the least force, for में सबसे कम फोर्स होता है और सिंस उन दोनों के बिटवीन होता है और because में सबसे ज्यादा फोर्स होता है, यानी सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग रीजन because के साथ दिखाया जाता है। जब यानी कि जब आपको लगता है कि आप जो रीजन दे रहे हैं वो सॉलिड है और किसी को नहीं पता है, तब आप because से लगाते हैं। चूँकि कोई डायरेक्ट रीजन नहीं है, स्ट्रॉन्ग हो सकता है लेकिन कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है एक्शन और परिणाम में, ऐसी स्थिति में आप फॉर सबसे कम फोर्स होता है, ऐसी स्थिति में फॉर का प्रयोग करते हैं। दोनों के बीच में सिंस होता है तो सिंस का प्रयोग करते हैं। और दूसरा ये है कि सिंस, सिंस में लगभग हम जो सेंटेंसेस बोलते हैं कह सकते हैं कि वो ऑलरेडी पहले से लोगों को पता होता है, जस्ट हम कॉज देने के लिए हम उनका प्रयोग करते हैं।
Then is that conjunction that is used in the following forms. तो दैट का प्रयोग निम्नलिखित फॉर्म्स या स्वरूपों में या रूपों में होता है। नंबर वन और number A in indirect narration, यानी कि जब हम किसी सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करते हैं तो उस डायरेक्ट नरेशन को इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करने के लिए हमको वहाँ पर दैट का प्रयोग करना होता है। तो यहाँ इनडायरेक्ट नरेशन में दैट का प्रयोग किया जाता है। This is the point. जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए कैसे किया जाता है इनडायरेक्ट नरेशन में इसका प्रयोग। As conjunction that is used only in indirect narration, चूँकि या जैसे कि कंजंक्शन that का प्रयोग इनडायरेक्ट नरेशन में किया जाता है केवल, not in direct narration, direct narration में नहीं किया जाता है। तो इसलिए यहाँ पर हमको दैट का प्रयोग इनडायरेक्ट नरेशन में ही करना चाहिए, डायरेक्ट नरेशन में नहीं करना चाहिए। यह इसका यह इसका नियम है या संदेश है। As conjunction that is used only in indirect narration, चूँकि और जैसे कि कंजंक्शन that का प्रयोग इनडायरेक्ट नरेशन में ही केवल किया जाता है, not in indirect narration, indirect narration में नहीं किया जाता। As he said that he was ill, तो उसने कहा कि वह बीमार था, तो ये क्या है, ये इनडायरेक्ट नरेशन है। It is wrong to write, चूँकि डायरेक्ट में नहीं किया जाता है इसलिए इस तरह से कहना he said that I am ill, तो ये क्या है, ये डायरेक्ट नरेशन हो गया। तो डायरेक्ट नरेशन में यहाँ दैट का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यानी इस तरह से दैट का प्रयोग इनडायरेक्ट नरेशन में ही करना चाहिए। इस विषय में और ज़्यादा जानने के लिए यहाँ सिर्फ यही है कि दैट को कैसे कंजंक्शन के रूप में यूज करते हैं इनडायरेक्ट नरेशन में, ज़्यादा इसको हम जो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में ही हम इसको या डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन के टॉपिक में पढ़ेंगे, जो कि बस इसके एक दो टॉपिक के बाद ही आ जाएगा। B point is that as conjunction is not used in interrogative, imperative or optative or exclamatory clauses. फिर से देख लीजिए, that as conjunction is not used in intro, that का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में interrogative sentences, imperative sentences, optative sentences और एक्सक्लेमेटरी क्लॉजेस में नहीं किया जाता है, whether the whole sentence is in the direct और इनडायरेक्ट नरेशन, चाहे पूरा का पूरा सेंटेंस इनडायरेक्ट नरेशन में या फिर डायरेक्ट नरेशन में हो, लेकिन दैट का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में यहाँ नहीं किया जाता है। The use of that is wrong in all the following sentences, इसलिए निम्न प्रकार के सभी सेंटेंसेस में दैट का प्रयोग गलत है।
जैसे he asked me that why I was late, तो यहाँ चूँकि वाई से स्टार्ट हो रहा है तो इसलिए दैट का प्रयोग गलत है। He asked me that why are you late, तो यहाँ दैट का प्रयोग गलत है। He said to the servant that bring me, तो ये भी प्रयोग दैट का गलत है। He said that how beautiful was the scene, तो यहाँ दैट का प्रयोग गलत है। He said that may God bless you, तो चूँकि, अ, मे से शुरू हो रहा है तो इसलिए he said that, यहाँ पे दैट क्या है, दैट का यहाँ पर अर्थ गलत है, तो इस तरह से दैट का प्रयोग नहीं किया जाता है। फिर से एक बार आप इस को पढ़ सकते हैं। That as conjunction is not used in interrogative और optative, imperative, optative, exclamatory clauses, यानी कि interrogative, imperative, optative, exclamatory clauses में चाहे सेंटेंस डायरेक्ट नरेशन में हो या इनडायरेक्ट नरेशन में हो, दैट का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में इनमें नहीं किया जाता है, यह ध्यान रखना चाहिए। Point C, that as conjunction is not used in clauses beginning with interrogative pronouns. ऐसी क्लॉजेज या वाक्यांश जो इंट्रोगेटिव प्रोनाउंस से शुरू होते हैं उनके साथ भी दैट का प्रयोग नहीं किया जाता है कंजंक्शन के रूप में। The use of that in all the following sentences wrong, इसलिए इनके साथ भी दैट का प्रयोग निम्नलिखित वाक्यों में सब कैसा है, गलत है। Where, why, when, how etcetera, ये क्या होते हैं, ये इंट्रोगेटिव एडवर्ब्स होते हैं। तो जब इनके साथ कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है तब दैट का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इसलिए ये सभी सेंटेंसेस कैसे हैं, गलत है। आइए इन सेंटेंसेस को पढ़ते हैं। He asked, he asked that what the time was, तो यहाँ आस्क्ड के बाद दैट का प्रयोग गलत है। He asked what the time was यही होगा। इसी तरह से he asked that who he was, यहाँ भी दैट का प्रयोग गलत है और he asked who he was ये सही फॉर्म इसकी होगी। I do not know that when he will come, तो यहाँ भी दैट का प्रयोग गलत है। I do not know when he will come, ये इसकी सही फॉर्म होगी। He does not know that where he is, तो यहाँ भी दैट का प्रयोग गलत है और he does not know where he is यह फॉर्म इसकी सही होगी। Note, but if after the clauses beginning with interrogative pronouns or interrogative adverbs, there comes the principal clause, the conjunction that will be used. यहाँ पर फिर से देखिए, लेकिन अगर, but means लेकिन अगर, after the clauses beginning with interrogative pronouns, अगर क्लॉजेस के बाद, मतलब अगर क्लॉजेस के बाद, कौन सी क्लॉजेस के बाद, जो इंट्रोगेटिव प्रोनाउन से या फिर इंट्रोगेटिव एडवर्ब्स से शुरू हो रही हैं, इन क्लॉजेस के बाद there comes the principal clause, यानी पहले तो इंट्रोगेटिव प्रोनाउन से और इंट्रोगेटिव एडवर्ब से शुरू होने वाली क्लॉज आ रही है और उसके बाद फिर जो है प्रिंसिपल क्लॉज आ रही है।
यानी प्रिंसिपल क्लॉज बाद में आ रही है और इंट्रोगेटिव एडवर्ब या इंट्रोगेटिव प्रोनाउन से स्टार्ट होने वाली क्लॉज पहले आ रही है, तब आप वहाँ पर दैट का प्रयोग कर सकते हैं। There comes the principal clause, the conjunction that will be used, तब वहाँ पर कंजंक्शन that का प्रयोग किया जाएगा। एज फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, I promise that when I come next I will bring you book. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर व्हेन से स्टार्ट होने वाली कहाँ आ रही है, I promise that, यहाँ I promise that ये मेन क्लॉज है और मेन क्लॉज के साथ में यहाँ पर that when I come next I will, I will bring you your book. तो ये देखिए इसमें क्या है, I will bring your book, ठीक है, ये इसकी प्रिंसिपल क्लॉज है। I will bring your book, ये क्या है, ये प्रिंसिपल क्लॉज है और ये कब आ रही है, ये बाद में आ रही है और व्हेन से स्टार्ट होने वाली क्लॉज पहले आ रही है, तब इसके साथ यहाँ पर क्या लगाएँगे आप, दैट लगाएँगे। ये जो दैट है ये वास्तव में I promise का क्या है, I promise का ये, I promise का ये पार्ट है, इसी को हम वाक्यांश कहते हैं। शुरू में मैंने शायद पहले दूसरी वीडियो में कहा था कंजंक्शन के स्टार्ट होने पे कि मैं वाक्यांश या क्लॉज बताऊँगा। तो I promise ये एक सेंटेंस हो गया, वहाँ भी हालाँकि बताया है मैंने, मुझे ध्यान है, that when I come next, तो ये when I come next ये पूरा का पूरा सेंटेंस है, अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस होते हुए भी ये दूसरे सेंटेंस का हिस्सा बन रहा है, इसलिए हम इसको क्लॉज कह रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर I promise, what, what do I promise, तो प्रॉमिस का ये नाउन क्लॉज बन रहा है, सबऑर्डिनेट नाउन क्लॉज। तो I promise that when I come next, जब मैं आगे आऊँगा या नेक्स्ट टाइम आऊँगा, I will bring your book. तो I will bring your book क्या है, ये प्रिंसिपल क्लॉज है और ये व्हेन से स्टार्ट होने वाली सबऑर्डिनेट क्लॉज हो रही है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि जब रिलेटिव एडवर्ब से स्टार्ट होने वाली कोई क्लॉज पहले आए और प्रिंसिपल क्लॉज बाद में आए तो फिर इस, अ, रिलेटिव एडवर्ब से पहले दैट का प्रयोग किया जाता है। तो I promise that when I come next I will bring your book. In this sentence the use of that before when is correct. यहाँ पर व्हेन से पहले दैट का प्रयोग सही है because after the clause beginning with when there comes the principal clause I will bring your book. जो मैंने बात कही वो यहाँ पर लिखा हुआ है। I know that what he says is not true. तो I know that what he says is not true. तो यहाँ पर देखिए what he says ये किसके बाद, ये पहले आ रहा है और क्या आ रहा है, I know, I know that what he says is not true. So what he says is, is तो क्या है, is not true क्या है, ये प्रिंसिपल क्लॉज है। Is not true क्या बन रही है, ये प्रिंसिपल क्लॉज बन रही है, इसलिए व्हाट से पहले जो भी, व्हाट से पहले क्या लगाया जाएगा यहाँ पर, दैट लगाया जाएगा।
तो इस तरह से अगर प्रिंसिपल क्लॉज बाद में आती है और रिलेटिव एडवर्ब से स्टार्ट होने वाली क्लॉज पहले आती है तो फिर हम उसके साथ क्या करते हैं, तब हम उसके साथ दैट लगाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट is, इसको थोड़ा सा हम सेट करेंगे इस तरह, शिफ्ट करेंगे, yes. In this sentence also the use of that before what is correct because after that, uh, comes the principal clause is not true. मतलब, uh, इस सेंटेंस में भी, इन this sentence जो पीछे हमने बोला है अभी, इस सेंटेंस में भी क्या है, uh, also the use of that before what is correct, what से पहले दैट का प्रयोग सही है क्योंकि करेक्ट because क्योंकि after that comes the principal clause, क्योंकि प्रिंसिपल क्लॉज आई है जो क्या is not true principal clause है वहां पर, तो इस तरह से दैट का प्रयोग वहां भी सही है। Point D, there are some verbs as believe, think, hope, presume, suppose, be afraid, ये कुछ वर्ब्स हैं। There are some verbs that clause coming after which has the conjunction that concealed or un- understood. Uh, there are some verbs as believe, think, hope, presume, suppose or be afraid. तो इनके बाद the that clause coming after which has the conjunction, जिनमें, जिनमें कि that clause coming after which, जिनके बाद जो, जो क्लॉज है जो उनके बाद आती है, has the conjunction that concealed, उनमें जो कंजंक्शन that होता है वो कंसील्ड होता है या फिर अंडरस्टूड होता है। मतलब कुछ वर्ब्स ऐसे हैं, फिर से मैं बता दूं, there are some verbs, कुछ वर्ब्स ऐसे होते हैं, वो वर्ब्स क्या है, बिलीव है, थिंक है, होप है, प्रेज्यूम है, सपोज है, बी अफ्रेड है। इनमें क्या होता है, the that clause coming after which, तो इन, इनके बाद की जो क्लॉज होती है, जिनके बाद जो क्लॉज होती है, which has the conjunction that concealed, जिनमें कि कंजंक्शन that होता है वह अंडरस्टूड होता है और छिपा हुआ होता है। आ, यहाँ पर देखिए, I believe, I believe, I believe और यहाँ पर दैट क्या है, छिपा हुआ है। I believe he is right, तो यहाँ पर दैट क्या है, अंडरस्टूड है, that is understood at the mark this. तो I believe that he is right, तो I believe that he is right की जगह यहाँ क्या लिखा हुआ है, I believe he is right. इसी तरह से I hope that he is now well, तो I hope यहाँ साइन लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पर that understood है, हम लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते। इसी तरह से I am afraid, I am afraid के बाद that he is wrong, तो I am afraid that he is wrong में यहाँ that understood है, यानी लिखा भी जा सकता है और नहीं भी लिखा जा सकता है।
यहाँ पर मैं थोड़ा सा ये कंफ्यूजन करेक्ट कर देता हूँ। There are some verbs as believe, think, hope, presume, suppose, be afraid. After that, after that clause, the that clause coming after which uh, there are some verbs, uh, the that clause coming after which has the conjunction that concealed or understood. तो यहाँ पर कुछ वर्ब्स इस प्रकार के होते हैं, the that clause coming after which, यानी जिनके बाद that clause आ रही होती है, हैज the, यानी इसको इस तरह से पढ़ेंगे, the that clause has the conjunction that concealed और अंडरस्टूड। The that clause मतलब कुछ वर्ब्स इस प्रकार के होते हैं, the that clause coming after which, जिनके बाद आने वाली जो दी that clause होती है उसमें कंजंक्शन that छिपा हुआ होता है। इस तरह से इसका अर्थ है। नेक्स्ट is functional conjunctions. तो फंक्शनल कंजंक्शंस में हम क्या पढ़ेंगे? कंजंक्शंस ऑफ कंपैरिजन, यानी कि कंपैरिजन को व्यक्त करने वाले conjunctions. The following conjunctions show comparison as as, ये हमने एडजेक्टिव के लेसन में हमने ये पढ़े हैं, not so as dot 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 as या फिर then. अभी आ, शायद एक्सरसाइज टू में भी हमने पढ़ा था कि अदर और अदर के साथ then का प्रयोग किया जाता है और किसी भी कंपैरेटिव डिग्री एडजेक्टिव के साथ then का प्रयोग किया जाता है। तो वही यहाँ पे तो कंपैरिजन के लिए जो कंजंक्शंस है वो क्या, एक तो एज एज होता है, यानी कि दो समान चीज़ों में अगर हमें कंपैरिजन दिखाना है तो एज एज, और असमान चीज़ों में दिखाना है तो मतलब दो चीज़ें असमान है ऐसे कहना है, उतनी नहीं है जितनी पहली है तो not so या एज के साथ फिर एज कहना है, एंड दूसरा कंपैरेटिव डिग्री के साथ कहना है तो फिर हमको then का प्रयोग करके करते हुए कहना होता है। तो वही यहाँ पर है, this this book is as good as that, तो यहाँ पर उतनी ही अच्छी है जितनी के अर्थ में एज एज का प्रयोग किया जाता है समानता दिखाने के लिए। This book, यहाँ पर ये देखिए पहले एज लिखा जाता है एंड उसके बाद एडजेक्टिव लिखा जाता है और उसके बाद ये दूसरा एज लिखा जाता है। तो this book is as good as that. इसी तरह से this book is not so, यानी जब नेगेटिव बनाते हैं तो not so good भी हम लिख सकते हैं और not as good भी लिख सकते हैं, दोनों ही लिख सकते हैं। So not so good as that भी लिख सकते हैं और is not as good as that भी लिख सकते हैं। This book is better than that, यहाँ पर ये कंपैरेटिव डिग्री एडजेक्टिव है और कंपैरेटिव डिग्री एडजेक्टिव के साथ हम यहाँ पर then लगाते हैं, तो this book is better than that ये हो जाता है।
उसके बाद है rule number seventeen seventeen conjunctions of concession. Concession का पिछले वीडियो में मैंने आपको अर्थ बताया था कि कंसेशन का मतलब होता है स्वीकृति करना, यानी कि आ, ये कहना कि हाँ ये कोई चीज है, पहचानना और स्वीकृति करना, ये कंसेशन का मतलब होता है। तो यानी कि कोई चीज हम कहते हैं कि हाँ हम ये स्वीकार करते हैं, ये चीज है, इसको हम कंसेशन कहते हैं। तो they are दो ऑल दो, तो इनको हम कंसेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि इनमें कहीं ना कहीं स्वीकृति का भाव है सभी में। जैसे दो दो का मतलब हालांकि, जैसे मैंने कहा हालांकि मैं तुम्हारा भाई हूं फिर भी मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, तो मैं भाई हूं, ये क्या किया मैंने, स्वीकार किया। तो ऑल दो, ऑल दो भी मतलब हालांकि, इवन if, even if मतलब चाहे, जैसे मैंने कहा चाहे तुम मेरा घर बेच दो या चाहे तुम मुझे घेर लो, चाहे तुम मुझे गोली मार दो, लेकिन मैं झूठ नहीं बोलूंगा। तो मैंने ये स्वीकार किया यहाँ पर कि तुम गोली मार दो, ये मैं स्वीकार करता हूं। तो इसलिए हम जो है चाहे को हम क्या कहते हैं, कंजंक्शंस ऑफ कंसेशन कहते हैं। फॉर ऑल, फॉर ऑल का भी यही मतलब होता है, नो मैटर का भी यही मतलब होता है, how ever, what ever इनका भी यही मतलब, how ever मतलब तथापि या कितना हूं, इस तरह का मतलब होता है। कितना हो तुम जो है तेज दौड़ो, however fast you run और however you run fast, इस तरह से कहते हैं। What ever means जो भी कुछ, है ना। नो मैटर का मतलब होता है कि आ, कोई व्यक्ति, कोई बात नहीं, कुछ भी हो जाए कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी सब महत्वहीन है। तो ये जो है नो मैटर का अर्थ होता है। What ever मतलब जो भी कुछ। इसी तरह से एडजेक्टिव या एडवर्ब एज, एडजेक्टिव और एडवर्ब का एज मतलब कि हालांकि ये चीज ऐसे है, जैसे पुअर एज he is, यानी कि हालांकि वह गरीब है। एडवर्ब एज मतलब फास्ट एज ही रन्स, हालांकि वह तेज दौड़ता है। तो यहाँ भी इसका मतलब हालांकि की, के में ही अर्थ में यूज होगा, यानी कि इन सबको में एक स्वीकारोक्ति होती है इनके अर्थ में, इसलिए हम इनको कंजंक्शंस ऑफ कंसेशन कहते हैं। और इसीलिए इनको हमने एक साथ रूल नंबर 17 में एक साथ इनको लिखा है। तो इस तरह से इसके अब अर्थ तो लगभग मैंने बता दिए इसके, अब कैसे यूज करते हैं। Though he is poor he is honest, तो इनमें हम देखिए क्या किया हमने, यहाँ दो he is poor उसके बाद कॉमा लगा दिया हमने, यहाँ कोई बीच में कोई दूसरा कंजंक्शन नहीं लगाया, तो ये ध्यान रखेंगे। Though he is poor he is honest, हालांकि वह गरीब है लेकिन फिर भी, हिंदी में कहेंगे लेकिन फिर भी वह ईमानदार है, लेकिन लेकिन फिर भी के लिए अंग्रेजी में यहाँ कुछ नहीं लिखा जाता है, सिर्फ ये कॉमा लगा दिया जाता है। Even if he is selfish, हालांकि वह चाहे वह वह स्वार्थी हो, ठीक है, चाहे वह स्वार्थी है, even if he is selfish I will help him, मैं फिर भी उसकी मदद करूँगा। तो इवन if चाहे वह स्वार्थी हो या स्वार्थी है, मैं उसकी मदद करूँगा। तो यहाँ पर हमने क्या लगा दिया, यहाँ पर even if, even if he is selfish comma लगा करके चाहे वह स्वार्थी हो, ये हमने कह दिया। यानी हमने स्वीकार किया कि वह स्वार्थी हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं उसकी मदद करूँगा। तो हम पहले में हम यह स्वीकार करते हैं और दूसरे में हम अपनी बात कहते हैं। तो जिसमें स्वीकार करते हैं उस, उस सेंटेंस के बाद हम कॉमा यहाँ पर लगा देते हैं और बाद में फिर हम अपनी बात कह देते हैं। For all they say about him he is a good man, means for all they say about him, वे चाहे उसके बारे में कुछ भी कहे, यानी जो भी कुछ वो कहते हैं उस सब के बावजूद he is a good man, वह एक अच्छा आदमी है। इसी तरह से no matter what you say, कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम क्या कहते हो। तो ये भी क्या है, एक स्वीकारोक्ति, यानी कुछ भी कहो तुम, I will go ahead, मैं आगे जाऊँगा, यानी मैं कोई आगे कोई काम करने वाला हूं, मैं उस काम को करूँगा। Fifth point is however fast he may drive, वह कितना भी तेज दौड़ ले, however fast he may drive he can not reach in time, वह टाइम से नहीं पहुँच सकता। तो यह क्या है, however fast he may drive, ये भी क्या है, ये भी एक तरह की स्वीकारोक्ति है, इसलिए हम इनको कंजंक्शंस ऑफ कंसेशन कहते हैं। यानी कितना भी, और इसका अर्थ क्या है, कितना भी तेज वह भगाए या दौड़े या जाए, ही मे ड्राइव के मतलब ड्राइव करे, he can not reach in time, वह समय से नहीं पहुँच सकता। Whatever be the case, यानी केस कुछ भी हो, whatever be the case, कुछ भी केस हो, तो ये भी क्या है, एक तरह की स्वीकारोक्ति है, इसलिए हम इसको कंजंक्शंस ऑफ कंसेशन कह रहे हैं। तो whatever be the case या फिर कॉमा लगा दिया, he will remain my friend, वह मेरा मित्र रहेगा, whatever be the case. Simple as he is, यहाँ पर देखिए ये सिंपल एडजेक्टिव है और उसके बाद एज लगा दिया, तो एडजेक्टिव प्लस एज जो ऊपर लिखा हुआ है उसका उदाहरण है ये। Simple as he is, he is not a fool, यानी हालाँकि वह सिंपल रहता है, सा-, सीधा साधा आदमी है, साधारण आदमी है, he is not a fool, लेकिन वह मूर्ख नहीं है, उसको मूर्ख नहीं कहा जा सकता। एट रफली एज ही बिहेव्स, यानी हालाँकि वह बहुत ही रफली यानी रफ व्यवहार करता है, he is not a cruel man, लेकिन वह क्रूअल मैन नहीं है, हालाँकि वह रफ व्यवहार करता है, इसका मतलब यह नहीं है कि वह क्रूअल मैन हो, यानी कि वह दुष्ट या दुष्ट प्रवृत्ति का नहीं है। <clears throat> तो इस तरह से ये, अ, क्या है, कंजंक्शंस ऑफ कंसेशन है। एंड इसके बाद यहाँ से एक्सरसाइज, अ, 4 स्टार्ट होती है। तो इस वीडियो में सिर्फ, अ, यहीं तक, यानी कि एक्सरसाइज 3 यहीं तक, चूँकि ये वीडियो एक्सरसाइज 3 तक के ही लिए है, तो एक्सरसाइज, अ, थ्री यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो अगला जो एक्सरसाइज फोर है वो नेक्स्ट वीडियो में ली जाएगी। तब तक इसकी तैयारी करिए, इसका अभ्यास करिए, पढ़िए, समझिए, और इसके बाद फिर जल्दी ही आपके लिए एक्सरसाइज फोर रिकॉर्ड करके आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए thank you and bye bye.